इटावा वैक्सीन की जागरूकता के लिए ग्रामीण इलाके में पहुंची सदर विधायक सरिता भदौरिया की टीका लगवाने की अपील पर ग्रामीण बुजुर्ग महिला घर में टंकी के पीछे छुपी। कई आवाज देने के बाद डरी सहमी महिला ने विधायक से कहा, हम नहीं लगवाई टीका, बुखार आ जाए और हम मर जाए। बहुत समझाने के बाद भी महिला नहीं हुई टीका लगवाने को राजी। विधायक और बुजुर्ग महिला का वीडियो हुआ वायरल। इस वायरल वीडियो के बारे में बुजुर्ग महिला के पति का कहना, पत्नी डरी हुई थी और ऊपर से इतने सारे लोग आ गए, इसलिए ऐसा हुआ। वहीं विधायक का कहना, गांव में वैक्सीन को लेकर बहुत भ्रम की स्थिति है, गांव में वैक्सीन को लेकर बहुत काम करना पड़ेगा। इटावा के ग्राम चांदनपुर में वैक्सीन की जागरूकता के लिए भाजपा सदर विधायक सरिता भदौरिया, सी एम ओ भगवान दास, एस डी एम सदर के साथ गांव में टीके की जागरूकता के लिए गए हुए थे। घर घर जाकर लोगों से टीका लगवाने के आह्वान किया जा रहा था, लेकिन गांव वालों के पास टीका न लगवाने के कई बहाने थे। हद तो तब हो गई जब एक बुजुर्ग महिला विधायक के घर पहुंचने पर घर के अंदर टंकी के पीछे छुप गई। कई आवाज लगाने पर जब बुजुर्ग महिला को बाहर बुलाया गया तो बुजुर्ग महिला ने हाथ जोड़ते हुए विधायक से कहा, हम टीका नहीं लगाएंगे, हमें बुखार आ जाएगा और हम मर जाएंगे। बुजुर्ग महिला के इस डर का वीडियो वायरल होने के बाद जब महिला के पति से महिला के डर की जानकारी करनी चाहिए, तब महिला के पति ने बताया कि महिला टीचर को लेकर बहुत डरी हुई है और पूरे गांव में टीके को लेकर डर का माहौल है, जिसके कारण उसकी पत्नी छुप गई थी। वहीं ग्राम चंदनपुर की महिला प्रधान रेखा देवी से बात की गई तो उन्होंने भी बताया कि गांव में वैक्सीन को लेकर बहुत भ्रम फैला हुआ है। इसी के चलते बारह सौ की आबादी वाले इस गांव में मात्र चालीस लोगों ने ही अभी तक टीका लगवाया है। वहीं भाजपा सदर विधायक सरिता भदौरिया ने भी माना कि गांव में वैक्सीनेशन को लेकर स्थिति अच्छी नहीं है और इस पर बहुत काम करने की जरूरत है।
विधायिका जी आई थी, क्या हुआ था घर पे?
घर पर कहा अभी आई थी, अंदर आई, एकदम सब लोग आए गए, सब गुल गए एकदम, तो जराए और गए गाँव में।
हाँ। हम्म। अच्छा।
भाई एक आदमी आए तो आदमी संसर रहने, एकदम सब लोग एकदम कम से कम बीस लोग आते, बीस लोग घर में हैं।
हम्म। हम्म।
तो वे दुको एकदम भीतर गुल गए और हम वहीं परे ही आते, पंखा चल रहा तो परे आते।
हम्म। अच्छा।
तो हमने उनसे जो कहा कि हम लगवा लेंगे, कहा था लगवा लेंगे, फिर राशन का आधार कार्ड ढूंढा, वो मिला नहीं, आधार कार्ड खादर रखा था, हम इसलिए हम कल गए नहीं, नहीं हम तो लगवाए आते, दुको ना लगवा हम लगवाए आते।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो उन अम्मा को क्या डर है, क्यों वैक्सीन नहीं लगवाना चाहती?
टंकी कुछ
और वहाँ डर लग रहा तो कोई नहीं लगवा रहे तो अब नहीं लगवा
अच्छा, वैसे आप लोगों के मन में कोई डर है वैक्सीन को लेकर? जो बात है खुल के बताइए।
नहीं तो खुल के तो बताया हमें क्या डर है ना।
कोई डर नहीं है।
अरे दुनिया मार तो हम ही मरे
गांव में लगवा रहे हैं लोग वैक्सीन?
नहीं आए, एक एक दो लोगों ने लगाई कुल बस।
एक दो लोगों ने बस। तो क्या बुखार उखार आ रहा है फिर?
क्या बुखार आ तो रहा एक, एक दिन।
हाँ।
प्रधान जी, एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें विधायिका जी आप लोग गांव में घूम रहे थे, एक महिला है वो घर में दब गई थी, क्या था पूरा मामला?
जी जी अब कुछ के नहीं, वो जो कहती हैं कि इंजेक्शन से जनसंख्या कम हो रही है।
अच्छा।
हाँ, बहुत डरी नेक नहीं, हम भी कहा, हमने कि चाची लगवाइए लगवाइए, कि लोगों ने कहा सिरिंज बन गई चाची भाभी कल, तो हमने की चाची तो हमें कोई इतना नहीं, विधायक आ गई, एस डी एम थे, तहसीलदार थे और चिकित्सालय के अधीक्षक थे, सभी पूरा स्टाफ था।
हम्म हम्म
तो हमने कही ऐसा है कि जब हमने जागरूक सब लोगों ने करे, हमने कि लगवा लो, कोई ऐसी डर वाली बात नहीं है, हम उन्हें लगवाई।
हम्म हम्म हम्म
आपने देखा होगा कि वीडियो पर डला है, तो हमने तक मेरे खाते इतने टीका सत्यापित
अच्छा,
आपके गांव में कितने टीके लग चुके हैं अब तक?
भाई टीके लग गए हैं ऐसे चालीस पैंतालीस।
क्या गांव वालों में क्या डर,
कितनी आबादी होगी?
डर, वही डर है सर कि मरने का, कि वैक्सीन से खत्म हो रहे खत्म हो रहे, ये अफवाह है।
क्या
हम्म
यहाँ हमारे यहाँ तो कोई न न तो कोरोना है ना कुछ है, हमारे यहाँ बिल्कुल सक्षम इंसान है सब, जितनी यहाँ कोई मतलब नहीं है कि किसी से आज तक किसी को बुखार भी आया। अब टाइफाइड मलेरिया वो तो हमेशा आते रहे इकल्ले, मगर कोरोना का कोई जहाँ में चांस नहीं है कि कोई वायरल के अगर उसका कोई टेक्स हो सो कुछ नहीं है।
हम्म जिम्मेदारी आपको मिली है प्रधान की, कैसे डर दूर करोगी आप गांव वालों का?
हाँ, अरे भैया हमने हमने कहा खूब भैया कि आप लगवाइए लगवाइए, जितना मुँह पर प्रयास बना उतना हमने लगवा सके। अब जो स्टाफ जाने और कोई जाने, सीधी सी बात।
कितनी आबादी है, कितनों के लग गया है?
ऐसे हजार हजार ग्यारह सौ की आबादी थी।
चालीस के लग गया।
हाँ, चालीस के चालीस पैंतालीस लग गए अंदाज से, इतने लग गए।
टीके को लेकर भ्रम है लोगों में?
भ्रम है बहुत ज़्यादा भ्रम है, नेक नहीं है। काफ़ी है कि मर रहे मर रहे, कहीं ये अफवाह, कहीं कहीं कोई खत्म हो रहा, कहीं कोई खत्म, वे कहते थे कि टीके से खत्म हो रही, वैक्सीन से खत्म हो रही, इसलिए बस।
तो गांवों में मतलब वैक्सीनेशन का कार्य चल रहा है, लेकिन लोग वैक्सीन नहीं लगवा रहे, तो कैसे काम चलेगा?
अब भैया हमारा जितना प्रयास है उतना कर रहे हैं, अब उनको कोई मारने नहीं लगेंगे हम, ना पीटने लगेंगे। जनसंख्या है जितनी हो सकेगी उतना आपको वैक्सीन लगवाएंगे।
दीदी, वैक्सीनेशन को लेकर जागरूकता के लिए आप लोग गांव-गांव जा रही हो, कल एक वीडियो वायरल हुआ है जिसमें एक महिला घर में छुप गई डर के मारे, क्या था मामला आप लोग गई?
देखिए, गांव क्षेत्र में वैसे भी लोग बिना पढ़े लिखे, एक बुजुर्ग महिला हरदेवी थी चांदनपुर कोठी में, तो हम थे, हमारे साथ सी एम ओ थे, जिला चिकित्सा अधिकारी और एस डी एम, तहसीलदार, हम सारे लोग गांव में लोगों को प्रेरित करने के लिए भ्रमण कर रहे थे कि लोग वैक्सीनेशन ज़्यादा से ज़्यादा कराएं। तो महिला एक दरवाजे के पीछे छुपी थी, हमने उससे बात की तो वो भाग के अंदर गई और छुप गई। मुझे लगा कि शायद डर रही हो और यही था कारण, वो डर रही थी, वो कह रही थी कि हमको वैक्सीन लगवाने से फीवर आ जाएगा, ऐसा लोगों ने उससे भ्रमित कर दिया होगा।
उसके बाद जब हम लोगों ने उसे समझाया और कहा, फिर उसने प्रेरित होकर वैक्सीन भी लगवाई। तो मुझे लगता है कि गांव क्षेत्र में बहुत ही मेहनत की ज़रूरत है और लोगों को जागरूक करने की ज़रूरत है, समझाने की ज़रूरत है, क्योंकि वैक्सीनेशन तो होना ही चाहिए और सबसे ज़्यादा गांव क्षेत्र में होना चाहिए। तो लोग थोड़ा सा डर रहे हैं, उनको जानकारी नहीं है, उनको जानकारी दी जाए और उनको प्रेरित किया जाए तो निश्चित ही वैक्सीनेशन हमारा सफल होगा।
जिस तरह लक्ष्य दिया है सरकार ने एक करोड़ वैक्सीन का, जो भ्रम फैला है, तो कितनी दिक्कतें आ रही हैं, कैसे पूरा होगा?
हाँ, लोगों ने भ्रम फैलाया, खुद तो लगवा ली वैक्सीन और लोगों को भ्रमित कर दिया कि उस लोग परेशान हो जाएंगे, फीवर आ जाएगा और ये हो जाएगा, लेकिन ऐसा कहीं कुछ नहीं है।
जी।
बस थोड़ा सा ये है कि लोग जो भ्रमित हो गए हैं, भ्रम में फंसे, उनको जागरूक करने की आवश्यकता है।